financial planning क्या है, आखिर कौन सा ऐसा प्रोसेस है जिसके जरिए आप अपने लिए आपके जितने भी गोल्स हैं, बच्चों को सेट करना, उनके लिए कितने पैसे की ज़रूरत होगी। आज एक अमाउंट है फीस का, आने वाले समय में उसमें महंगाई के साथ ज़्यादा देना पड़ेगा और जो इन्वेस्टमेंट्स है उस पर टैक्स भी आएगा। सो, आपके जीवन में जितना भी समय बचा हुआ है आज से लेके रिटायरमेंट तक, आपकी लाइफ में जितनी भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बची हैं उनको प्लान करना। आपकी सोच पिछले साल कुछ और थी, इस वक्त आपकी सोच कुछ और है, अगले साल कुछ और होगी। आपके फाइनेंसेस आपको हर वक्त सपोर्ट कर पाएं। financial planning में आप किस तरह से अपने रिस्क को मैनेज करेंगे, इमरजेंसी का पैसा कैसे आना चाहिए, कौन सी अप्रोच आपको लेनी है ताकि आप रिटायरमेंट बहुत अच्छा कर पाएं, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में बताऊंगा। तो अंत तक वीडियो को देखते रहिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आपको पता ही है हम मेंटरिंग में हैं। मैं हूं Viplav Majumdar. Plan your world dot com को स्टार्ट करते वक्त एक ही आइडिया था कि आप अपने financial advisor खुद बन सकते हैं, क्योंकि जितनी कॉस्ट आप देते हैं सिर्फ इस बात के लिए कि आपको फाइनेंस नहीं पढ़ाया गया कभी, आप एक जगह पे तीन दिन में सब कुछ पढ़ सकते हैं शाम को साढ़े सात बजे से, ट्यूसडे टू थर्सडे, सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपए में। मैं सत्रह सालों के एक्सपीरियंस के साथ पंद्रह हजार फैमिलीज को हेल्प करके एक पैकेज बनाया है आपके लिए, बिना फॉर्मूले के टूल्स की मदद से आप देख पाएंगे कि financial planning का प्रोसेस कैसे काम करता है, अमीर लोग किस तरीके से अपनी ऑल्टरनेट सोर्सेज बनाते हैं, ये सब कुछ आपको मिलेगा। आइए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आप ध्यान रखिए, you need to learn and implement within your next installment. आपका जो नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट आप देने वाले हो किसी भी इन्वेस्टमेंट का, उससे पहले आप इस प्रोसेस को इंप्लीमेंट कर लीजिए। सबसे पहला पार्ट है data gathering and goal setting. So data आप अपना गैदर करते हैं, एक पूरे सेक्शन के पूरे एक्सेल फाइल में इसको फिल करते हैं। हर एक चीज आपने अभी तक अपनी लाइफ को वैसे देखा ही नहीं होगा। You fill the questionnaires. मैं एग्जांपल देता हूं, जो लोग पचपन की एज में हैं, अट्ठावन की एज में हैं, रिटायरमेंट के बाद सेटल कहाँ होंगे आप? आप बिजनेस में हो, दो साल बाद आपका बिजनेस कैसा होगा? आपके बिजनेस में आपके बच्चों की शादी हुई, आप अगर बिजनेस में हो, आप कुछ पैसा दोगे उनको गिफ्ट में, would it be one lakh, two lakh और शेयर ऑफ बिजनेस, क्या होगा ऐसा? तो you need to take decisions. उस डिसीजन का बेसिस क्या है? निन्यानवे परसेंट फैमिलीज में ये डिसीजन का बेसिस ही गलत है। सो, आपने इतने दिनों में नोटिस किया होगा कि आपके जो पुराने जो भी बिलीफ सिस्टम है वो टूटा होगा, ब्रेक हुआ होगा। सो, इसके ऊपर आपको इसको फिल करना पड़ेगा, अपने आप में गोल्स को सेट करना पड़ेगा, कितना पैसा देना है, हाथ खाली नहीं करना है, बैलेंस बनाना है। सो, हर एक जगह पे इसको बेसिकली आप प्रोबिंग करते हैं और प्रोबिंग करके जो भी लॉजिकल है वो आप लॉजिकल लेके चलते हैं।
सो, सबसे ज्यादा दिक्कत आपको इसी जगह पे आती है, आप खुद भी महसूस कर रहे होंगे। Identification of financial problems in your situation. अब क्या होता है, मैं एग्जांपल देता हूं, लोन है, इमरजेंसी है। कल एक बात उठ रही थी कि बिजनेस है, सीजनल है, छह महीने का पैसा और छह महीना इनकम होती है, छह महीना नहीं होता है, इमरजेंसी फंड है कि नहीं है फैमिली में, रिस्क क्या है हमको, क्या रिस्क को हमने प्रोटेक्ट किया है पूरी तरह से, तो इसके बारे में डिटेल में बात करूंगा। सो कौन-कौन से एरियाज हैं जिनमें प्रॉब्लम है, उन प्रॉब्लम्स को सही करें। आप लोग जितने लोग जॉब में हैं, क्या आपके पास इमरजेंसी के लिए छह महीने का पैसा है, होना चाहिए या नहीं होना चाहिए छह महीने का पैसा? जितने भी लोग यहाँ पे 45 से प्लस हैं, 45 प्लस जितने भी लोग हैं, you have good amount of experience in your life, right? अब क्वेश्चन ये है कि बॉस के साथ दिक्कत हो गई, ईगो टसल हो गई, कोई प्रॉब्लम हो गई एंड आपकी ईएमआई जा रही है, can you take the call कि मुझे रिजाइन करना है? अगर आपके पास दो सिचुएशन है, एक खाते में पैसा नहीं है और हमें यह सोचना है कि अगले महीने की ईएमआई कैसे जाएगी, दूसरी सिचुएशन यह है कि खाते में पैसा है and you need to take a call, ठीक है छह महीने में दूसरी नौकरी ढूंढ लूंगा और मैंने रिजाइन कर दिया क्योंकि आत्मसम्मान से मैं कॉम्प्रोमाइज नहीं करूंगा। कौन सी सिचुएशन आपको चाहिए? कहां गई वेल्थ प्लानिंग? जो बेइज्जती के साथ सुबह ऑफिस एंटर करना है वो फाइनेंशियल सिचुएशन की मजबूरी होनी चाहिए या हमारी फाइनेंशियल लिबर्टी वहां पे होनी चाहिए? कुछ तो जवाब दे दो आप लोग, सोच ही रहे। इसमें लाइव सेशन होता तो ज्यादा अच्छा होता, मतलब क्लासरूम वाला, लेकिन इतने सारे लोग आपसे नहीं मिल पाते तब हम लोग। सो इमरजेंसी फंड की रिक्वायरमेंट है नहीं है फैमिली के अंदर, so every part is to be checked. बच्चों की एजुकेशन में क्या प्रॉब्लम है, टैक्सेशन में क्या प्रॉब्लम है, आपके इंस्ट्रूमेंट कौन-कौन से गलत लिए हुए हैं, ये सारी एक्सरसाइजेस आपके लिए कोई नहीं करेगा। Then आपने यहां पे आइडेंटिफाई किया, प्रिपरेशन ऑफ ऑल्टरनेटिव, जो भी आपका रास्ता निकल सकता है। सो क्या करना है, एफडी में क्या प्रॉब्लम है, कैसे सही करना है उसको, म्यूचुअल फंड में क्या प्रॉब्लम है, कैसे सही करना है, आपके पास में इंश्योरेंस कम है, ज्यादा है, गलत इंस्ट्रूमेंट है, करना क्या है। सो एक एक सेगमेंट के ऊपर वहां पे आप अपने लिए ही सजेशन तैयार करते हैं बेस्ड ऑन लर्निंग। याद रखिए यहां पे आ जाता है बेस्ड ऑन लर्निंग, और इस लर्निंग के बिना ये चीज संभव नहीं है क्योंकि बचपन से हमें पढ़ाया नहीं गया। Then आप इसको तैयार करते हैं, फिर इंप्लीमेंट करते हैं। कितना टाइम लगता है इस पूरे में? इस लर्निंग में लगता है 5 से मैक्सिमम ले लीजिए 10 आवर्स। इसमें कितना टाइम लगता है? इसमें कोई टाइम नहीं लगता, 1 आवर मान लीजिए बस।
इस पार्ट में आपको दो घंटे लगेंगे अपने आप को समझाने में कि यस, मैं लाइफ में ऐसा मान के चलूं। आज से एक साल पहले आपकी सोच जो थी और आज आपके जो टारगेट है मन में वो सेम है क्या? आज से एक साल पहले आपकी जो सोच थी, आपके जो टारगेट्स थे उसमें और आज वाले टारगेट्स में कोई गैप है? What is financial planning? My finances should be ready as per my requirement. My mutual fund portfolio should support me as a father, as a husband. Otherwise फिर किस बात के इन्वेस्टमेंट हो रहा है? किसी ब्रोकर के लिए कर रहे हैं क्या? क्लियर हो रहा है? ये चेंज आपके मन में आएगा if you know the finance. Business में डिसीजन आप ले पाओगे, आपको उसका नफा नुकसान पता होगा। आपको स्टार्टअप लॉन्च करना है, आपको जॉब छोड़ के बिजनेस करना है, नफा नुकसान पता होना चाहिए ना। तो ये सारी चीजें इसीलिए मैं बार बार बोलता हूं कि आपके अलावा कोई नहीं करेगा। आपने इंप्लीमेंट किया, then एक ही चीज है, एज पर योर गोल आप जो जो आपके थॉट प्रोसेस में चेंज आया लेके बैठ जाइए। ये तो बहुत आसान काम हो गया। हार्डली एक घंटा, hardly one hour in every quarter.
Video अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हाँ, आपको अपना एडवाइज़र बनना है तो लाइव सेशन या रिकॉर्डेड सेशन से ज़रूर पढ़ें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।